सभी विद्यार्थियों का SV children ACADEMY RAWLA Mandi के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे स्वागत है। बात करते हैं कक्षा 10 और विषय सामाजिक विज्ञान, और सामाजिक विज्ञान का तीसरा पाठ हमारा चल रहा है जिसका नाम है अंग्रेजों का प्रतिकार और संघर्ष के बारे में हम पढ़ रहे हैं। तो ये पाठ मैंने बता दिया आपको, मैं सीधा वैसे बुक के लेवल के हिसाब से पढ़ाऊंगा, बोर्ड पे नहीं करूँगा, क्योंकि इसमें इस तरह की बातें हैं कि आपको जब आप इसको पढ़ोगे तो ही समझ में आएगा, बोर्ड पे सारी बातें समझ में नहीं आएगी। हालांकि मैंने आपको प्लासी का युद्ध, बक्सर का युद्ध, पानीपत का युद्ध के बारे में बता दिया, कैसे ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना हुई। फिर हम कल के वीडियो में क्या पढ़ते हैं, मराठों और अंग्रेजों का संघर्ष होता है तीन युद्धों में, और तीन युद्धों में संघर्ष होता है। कौन-कौन सी संधियां होती है तीन युद्धों में? पहली होती है बड़गांव की संधि, दूसरे संघर्ष में संधि होती है कौन-कौन सी, एक तो सुरजी अर्जुन गांव की, देव, देवगांव है जो उसकी हुई, और राजघाट की संधि हुई। फिर हमने पढ़ा कि तीसरे युद्ध में मराठा हार जाते हैं और पेशवा पद समाप्त हो जाता है। फिर एक बड़ा संघर्ष आया टीपू सुल्तान के साथ, अंग्रेज और मैसूर संघर्ष, जिसके साथ चार युद्ध होते हैं, पढ़ा था ना। पहले युद्ध में हैदर अली होता है, और पहले युद्ध में जो संधि होती है वो कौन सी होती है, उस संधि का नाम होता है मद्रास की संधि होती है ना। फिर दूसरा अंग्रेज और मैसूर के साथ जो युद्ध होता है उसमें फिर संधि होती है टीपू सुल्तान और अंग्रेजों के बीच, वो संधि होती है कौन सी, उस संधि का नाम होता है मैंगलोर की संधि। तीसरा फिर टीपू सुल्तान के साथ और अंग्रेजों के साथ जो तीसरा युद्ध होता है उसमें संधि होती है इनकी श्रीरंगपट्टनम की संधि, पढ़ा था ना सोलह सौ, अ, बानवे की ईस्वी के पास, सत्रह सौ बानवे। फिर हमने चौथा युद्ध पढ़ा था। अब अंग्रेजों का यह था कि मैसूर को ख़त्म करना है, और टीपू सुल्तान सोलह सौ निन्यानवे में मारा जाता है, और इस तरह ये संघर्ष समाप्त हो जाता है। ये पढ़ा था, दिमाग में आपके होगा, इस तरह इसको याद करना है। एग्जाम में आ जाए अंग्रेज मराठा संघर्ष का वर्णन कीजिए तो आपको करना है। क्वेश्चन आ जाए अंग-, अंग्रेज मैसूर जो संघर्ष है उसका वर्णन कीजिए तो चार संघर्ष है, सन के साथ आपको याद करना है, याद रह जाएगा। आज हम बात करते हैं अंग्रेजों का पंजाब के साथ संघर्ष। अंग्रेजों का पंजाब के साथ संघर्ष, पंजाब समझते हो, पंजाब राज्य जो पहले, अब वर्तमान में पंजाब आधा पाकिस्तान में चला गया और आधा भारत में। देखो अंग्रेजों का पंजाब के साथ संघर्ष। अफगानिस्तान के शासक रणजीत सिंह को पंजाब का गवर्नर बनाया गया। नाम सुना ना अपने दूसरे पार्ट में, रणजीत सिंह शासक पढ़ के आए थे। वो रणजीत सिंह सतलज नदी के पूर्व में स्थित प्रांतों पर अधिकार करना चाहता था, जबकि इस क्षेत्र पर अंग्रेज अपना आधिपत्य चाहते थे। फरवरी 1809 में अक्टरलोनी ने सतलज के पूर्वी प्रदेशों पर अंग्रेज नियंत्रण की घोषणा कर दी। भी अक्टरलोनी ने जो पूर्वी सतलज का क्षेत्र है ना, वहाँ पे कह दिया कि अंग्रेजों के नियंत्रण में आ गया, और कहा कि लाहौर से कोई आक्रमण हुआ तो उसे सैनिक बल से रोका जाएगा, क्योंकि लाहौर क्षेत्र वगैरह यहाँ पे सिख साम्राज्य था।
महाराजा ने मात खाई। महाराजा कौन सा? रणजीत सिंह। 25 अप्रैल 1809 ईस्वी को, याद रखना तारीख बहुत इंपॉर्टेंट है, 25 अप्रैल 1809 को रणजीत सिंह और अंग्रेजों के मध्य अमृतसर की संधि हुई। अमृतसर की संधि का मतलब अमृतसर में हुई, तो कब हुई? 1809। किस किस के बीच? पंजाब के शासक रणजीत सिंह और अंग्रेजों के बीच। याद रह जाएगा, बहुत इंपॉर्टेंट संधि है, जिसमें सतलज नदी के पूर्वी तट के राज्यों पर अंग्रेजी नियंत्रण स्वीकार कर लिया गया। रणजीत सिंह के समय तक अंग्रेजों के संबंध है वो अच्छे रहे। 27 जून अठारह को रणजीत सिंह की मृत्यु हो गई, 27 जून अठारह को। तो सरदारों की महत्वाकांक्षा और स्वार्थ के कारण दरबार में दलबंदी शुरू हो गई। दलबंदी का मतलब अलग अलग दल बन गए, अलग अलग गुट बन गए। खड़क सिंह राजा बना। कौन सा? रणजीत सिंह के मरने के बाद खड़क सिंह राजा बना, लेकिन वह अकुशल प्रशासक नहीं था। अकुशल का मतलब होता है यानी कुशल प्रशासक नहीं था, कहने का मतलब अच्छी राजनीति प्रशासन व्यवस्था नहीं जानता था, जिससे दरबार में डोगरा बंधुओं का हस्तक्षेप बढ़ गया। दो व्यक्ति थे डोगरा, उनका हस्तक्षेप बढ़ गया, उनकी हुकूमत चलने लगी। अंग्रेजों ने इस अराजकता का लाभ उठाया। क्यों? तो अंग्रेजों की तो काम थी फूट डालो राज करो, और इसी स्थिति पैदा कर दी कि दोनों के मध्य युद्ध प्रारंभ हो गई। सबसे पहले प्रथम अंग्रेज सिख युद्ध, कौन सा? प्रथम अंग्रेज सिख संघर्ष पढ़ेंगे, जैसे मराठा मैसूर पढ़ेंगे। अंग्रेजों की साम्राज्यवादी महत्वाकांक्षा और अंग्रेजों की फूट डालो और राज करो की नीति प्रथम अंग्रेज सिख का कारण रही। प्रथम अंग्रेज सिख का कारण रही। प्रथम मुठभेड़ के बाद 13 दिसंबर 1845 में लॉर्ड हार्डिंग थे उस समय हमारे देश के गवर्नर, ने सिखों के विरुद्ध युद्ध की घोषणा कर दी। 10 फरवरी 1846 के सबराव के युद्ध में, क्षेत्र इधर लाहौर के आसपास, सबराव के युद्ध में सिखों की निर्णायक हार हो गई। सिख क्या हो गए? हार गए। तेरह फरवरी 1846 को अंग्रेजों ने लाहौर पर अधिकार कर लिया। एक मार्च अठारह को लाहौर की संधि हो गई, होनी थी, जिसमें जालंधर दोआब अंग्रेजी राज्य में मिला गया। जालंधर का मतलब जालंधर में दोआब दो नदियों के बीच का क्षेत्र है, वो अंग्रेजी राज्य में मिला लिया गया। एक करोड़ पचास लाख की राशि युद्ध क्षति के रूप में किसको? अंग्रेजों को देनी थी। कौन देगा? सिख देंगे। सिख सेना की संख्या सीमित कर दी। अंग्रेजों के हिसाब से भी सिख सेना इतनी होनी चाहिए। हार्डिंग पंजाब प्रशासन पर दिलीप सिंह के वयस्क होने पर अधिकार रखना चाहता था। उसके बाद में शासक बना दिलीप सिंह, लेकिन वो अवयस्क था। कहने का मतलब शासक बनने का योग्य नहीं था। जैसे आजकल वोट डालने के लिए अठारह वर्ष उम्र होती है ना, और विवाह के लिए अठारह इक्कीस वर्ष होती है, वैसे भी राजा के लिए नियम होते थे। अतः 26 दिसंबर अठारह को भेरोवाल की एक पूरक संधि की, जिसमें अंग्रेज पंजाब के एक भाग के क्या बन गए? स्वामी बन गए। द्वितीय आंगल सिख संघर्ष और पंजाब का अंग्रेजी राज्य में क्या हुआ? विलय। तो दो युद्ध हुए, दूसरे में तो पंजाब को अंग्रेजों ने मिला लिया। द्वितीय आंग्ल सिख संघर्ष का कारण अठारह सौ सैंतालीस अड़तालीस में अंग्रेजों द्वारा पंजाब में सारे ऐसे सुधार करना जो सिख विरोधी थे। फौज से मुक्त किए गए सैनिकों का असंतोष था और रानी जिंदा के अधिकारों का छिन जाना। पंजाब की रानी थी जिंदा, उसके बदला लेने की चाहती रेजिडेंट का अत्यधिक आंतरिक हस्तक्षेप और डलहौजी की पंजाब को अंग्रेजी शासन की चाहत ने द्वितीय आंग्ल सिख संघर्ष अनिवार्य कर दिया। 10 अक्टूबर 1848 को गवर्नर जनरल डलहौजी ने सिखों के साथ अंतिम युद्ध करने की घोषणा के साथ ही युद्ध प्रारंभ हो गया। 13 मार्च अठारह सौ उनचास को शेर सिंह, छतर सिंह, मूलराज सिखों के समर्पण के साथ ही युद्ध समाप्त हो गया। डलहौजी ने 29 मार्च अठारह सौ उनचास ईस्वी को एक घोषणा द्वारा पंजाब को ब्रिटिश भारत में मिला लिया। याद रखना कब? अठारह सौ उनचास को ब्रिटिश भारत में मिला लिया। इसी घोषणा से पंजाब के स्वतंत्र राज्य का अस्तित्व भी समाप्त हो गया। ये सब कुछ होने के बाद पूरे भारत पर अंग्रेजों का अधिकार हो गया। अब अंग्रेजों की एक ही खासियत थी अत्याचार करने की, लोगों के साथ अपना धर्म, ईसाई धर्म फैलाने की और वगैरह सब काम करते हैं। सबकी हुकूमत चलने लगी किसकी? अंग्रेजों की। इस कारण आपने नाम सुना होगा, एक क्रांति होती है अठारह सौ सत्तावन का स्वतंत्रता संग्राम। कौन सा? अठारह सौ सत्तावन का स्वतंत्रता संग्राम हुआ। लोग सब दुखी हो गए, मजदूर दुखी हो गए, कई तो राजा महाराजा दुखी हो गए, कई राजा महाराजाओं ने अंग्रेजों का साथ दिया। किसान है, पढ़ने वाले हैं, कोई बेरोजगार है, चाहे कोई, सब दुखी हो गए। कहने का मतलब पत्रकार है। इस कारण उन्होंने कौन सी क्रांति की? अठारह सौ स्वतंत्रता का स्वतंत्रता संग्राम। अब देखिए उसके बारे में पढ़ें। अठारह सौ सत्तावन ईस्वी से पूर्व लगातार सौ वर्षों तक ईस्ट इंडिया कंपनी को भारत के प्रांतीय राज्यों, देसी रियासतों, किसानों, जनजातियों आदि का प्रतिरोध सहन करना पड़ा। लेकिन अठारह सौ सत्तावन ईस्वी में अंग्रेजों को पहली बार भारतीयों के संगठित विरोध का सामना करना पड़ा। लेकिन अंग्रेजों ने कूटनीति और आपसी फूट का लाभ उठाकर इस प्रतिरोध को क्या कर दिया? विफल कर दिया। परंतु उनको अपनी नीति में परिवर्तन के लिए मजबूर होना पड़ा। अब देखो स्वतंत्रता संघर्ष का स्वरूप। इस प्रथम स्वाधीनता संघर्ष के स्वरूप के बारे में विद्वानों में मतभेद है। कोई क्या ही कहता है, कोई क्या ही कहता है। अपने सीधा कहते हैं ना, स्वतंत्रता, प्रथम स्वतंत्रता संग्राम था। तो देखो जहाँ अंग्रेजी और यूरोपीय इतिहासकार इसे सिपाही विद्रोह कहते हैं कि सिपाही विद्रोह से शुरू हुआ था और सामंती प्रतिक्रिया अथवा मुस्लिम षड्यंत्र का परिणाम बताते हैं। वहीं भारतीय इतिहासकार व विद्वानों का मानना है कि यह सैनिक असंतोष से प्रारंभ होकर हुआ था। क्योंकि सैनिक असंतोष क्यों कहते हैं? क्योंकि मंगल पांडे को आपको पता है, मंगल पांडे ने गोली चला दी थी और चर्बी युक्त कारतूसों का प्रयोग करने से मना कर दिया था, इसलिए का मानते हैं कि सैनिक क्या था? सैनिक असंतोष था। शीघ्र ही संघर्ष ने पहले जन विद्रोह के रूप में व्यापकता की, बाद में संघर्ष ने राष्ट्रीय विद्रोह और स्वतंत्रता संग्राम का रूप लेने। कहते हैं कि पहले शुरुआत सैनिक स्टार्ट हुए, फिर सब सारे इकट्ठे होके इसमें भाग लेते हैं। बाद में इस संघर्ष ने राष्ट्रीय विद्रोह और स्वतंत्रता संग्राम का रूप ले लिया। सुरेंद्र नाथ सेन ने लिखा है कि यह युद्ध धर्म के नाम पर प्रारंभ हुआ, यानी धर्म भ्रष्ट कर रहे थे ना हमारे भारतीय सैनिकों का। मुसलमान थे, मुसलमानों को तो सुअर की चर्बी युक्त कारतूस देते थे और हिंदुओं को गाय की, तो धर्म भ्रष्ट हो रहा था और स्वतंत्रता संग्राम में जाकर समाप्त हो गया। डॉक्टर विनायक दामोदर सावरकर नाम सुना होगा, वीर सावरकर ने अपनी पुस्तक भारत का स्वातंत्र्य समर, यानी भारत का स्वतंत्रता संग्राम, वार ऑफ इंडियन इंडिपेंडेंस, अंग्रेजी में नाम क्या है, वार ऑफ इंडियन इंडिपेंडेंस में इस युद्ध को भारत का स्वतंत्रता संग्राम बताया। अब देखो स्वतंत्रता संघर्ष के कारण अंग्रेजों की आर्थिक नीति, लॉर्ड डलहौजी का हड़प सिद्धांत, अंग्रेजों की साम्राज्य विस्तार की नीति और धार्मिक सामाजिक सैनिक कारण। स्वतंत्रता संघर्ष का प्रारंभ और प्रसार। सैनिकों के चर्बी वाले कारतूसों के प्रयोग से मना करने पर अनुशासनहीनता का अपराध लगाकर उन्हें दंड दिया गया। उनतीस मार्च अठारह सौ सत्तावन को बैरकपुर की छावनी में मंगल पांडे ने विद्रोह कर दिया। मंगल पांडे नाम सुना है ना आपने? एक अधिकारी की हत्या कर दी। ब्रिटिश अधिकारियों ने चौंतीसवीं एन आई रेजिमेंट को तोड़ दिया और भारतीय सैनिकों को क्या दिया? दंड दिया। मई अठारह सौ सत्तावन में छावनी में पचासी सैनिकों ने चर्बी युक्त कारतूसों का प्रयोग करने से मना करने पर सैनिक न्यायालय ने दीर्घकालीन कारावास का दंड दिया। दस मई को सैनिकों ने खुला विद्रोह किया और अपने अधिकारियों को गोली मारकर हत्या कर दी। अपने सैनिक साथियों को मुक्त करवाकर वे लोग दिल्ली की ओर चल पड़े। सैनिकों ने बारह मई को दिल्ली पर अधिकार कर लिया। बारह मई को दिल्ली पर अधिकार कर लिया। बहादुर शाह द्वितीय को भारत का सम्राट घोषित कर दिया। दिल्ली हाथ से निकल जाना अंग्रेजों के लिए एक भारी क्षति थी। दिल्ली पर अधिकार करके बहादुर शाह को क्या कर दिया? सम्राट घोषित कर दिया। क्रांति शीघ्र ही लखनऊ, इलाहाबाद, कानपुर, बरेली, बनारस, बिहार के कुछ भाग, झांसी और अन्य क्षेत्रों में फैल गई। अब मैं बता देता हूँ, लखनऊ उत्तर प्रदेश में है, इलाहाबाद उत्तर प्रदेश में, कानपुर उत्तर प्रदेश में, बरेली, बनारस ये सारे उत्तर प्रदेश में है, बिहार राज्य है और झांसी भी उत्तर प्रदेश में है। अंग्रेजों ने दिल्ली पर पुनः अधिकार करने के लिए पंजाब से सेना बुलाई। भारतीय सैनिकों ने घोर युद्ध किया, लेकिन अंत में सितंबर अठारह सौ सत्तावन में दिल्ली पर अंग्रेजों का पुनः क्या हो गया? अधिकार हो गया। इस युद्ध में अंग्रेज अधिकारी जॉन निकलसन मारा गया। कौन सा? जॉन निकलसन मारा गया। सम्राट को बंदी बना लिया गया, जो बहादुर शाह था ना अंतिम, अपने मुगल बादशाह पढ़े थे, अपने पढ़े थे ना औरंगजेब, उसके बाद में दो तीन और पढ़े थे, लेकिन लास्ट मुगलों का शासक आता है बहादुर शाह द्वितीय। दिल्ली के निवासियों से प्रतिशोध लिया गया। लेफ्टिनेंट हडसन ने सम्राट के दो पुत्रों, किसके? बहादुर शाह के और एक पोते की गोली मारकर क्या कर दी? हत्या कर दी।
चार जून अठारह सौ सत्तावन को लखनऊ में क्रांति हो गई। भारतीय सैनिकों ने रेजिडेंसी को घेर लिया। इसमें ब्रिटिश रेजिडेंट हेनरी लॉरेंस की क्या हो गई, मृत्यु हो गई। हेवलॉक और आउटड्रम ने लखनऊ को पुनः जीतने का प्रयास किया, लेकिन असफल रहे। नवंबर अठारह सौ सत्तावन ईस्वी में मुख्य सेनापति सर कॉलिन कैम्पबेल ने गोरखा रेजिमेंट की सहायता से नगर में प्रवेश किया। मार्च अठारह सौ अट्ठावन ईस्वी को नगर पर अंग्रेजों का पुनः अधिकार हो गया। पाँच जून अठारह सौ सत्तावन को क्रांतिकारियों ने कानपुर पर अधिकार कर नाना साहब को पेशवा घोषित कर दिया। अभी पीछे बढ़ गया ना पेशवा, मैंने अभी बताया था। जनरल सर ह्यू व्हीलर जो छावनी कमांडर थे, उन्होंने सत्ताईस जून को आत्मसमर्पण कर दिया। पेशवा नाना साहिब का तात्या टोपे ने साथ दिया। छह दिसंबर अठारह सौ सत्तावन को सर कैंपबेल ने कानपुर पर पुनः अधिकार कर लिया। तांत्या टोपे भाग गए और झांसी चले गए। झांसी की रानी लक्ष्मीबाई ना, उसकी सहायता करने के लिए चले गए। फिर देखो, जून अठारह सौ सत्तावन में झांसी में क्रांति हो गई। रानी लक्ष्मीबाई को रियासत का शासक घोषित कर दिया गया। सर हुवरूज ने झांसी पर आक्रमण करके अप्रैल अठारह सौ अट्ठावन को वापस पुनः अधिकार कर लिया और रानी की झांसी झांसी की रानी लक्ष्मीबाई लड़ती हुई वीर गति को प्राप्त हो गई। झांसी पर अधिकार हो जाने पर रानी और तांत्या टोपे ने ग्वालियर की ओर अभियान किया, जहां भारतीय सैनिकों ने उनका क्या किया, स्वागत किया। परंतु सिंधिया ने राजभक्त रहने का निश्चय किया और आगरा में शरण ली। ग्वालियर पर जून अठारह सौ अट्ठावन को अंग्रेजों ने पुनः अधिकार कर लिया। सत्रह जून अठारह सौ अट्ठावन को रानी लक्ष्मीबाई ब्रिटिश सेना से संघर्ष करते हुए वीर गति को प्राप्त हो गई। तांत्या टोपे फिर बच निकले, परंतु अप्रैल अठारह सौ उनसठ में उन्हें सिंधिया के एक सामंत ने पकड़ लिया और अंग्रेजों को सुपुर्द कर दिया, सौंप दिया और अंग्रेजों ने क्या दे दी, फांसी दे दी। फिर देखो, बिहार में क्रांति का नेतृत्व जगदीशपुर के जमींदार थे अस्सी साल के कुंवर सिंह ने किया था। कुंवर सिंह ने अंग्रेज सेनापति मिलमेल, कर्नल डेक्स मार्क और मेजर डाल्स को धूल चटा दी। अप्रैल अठारह सौ अट्ठावन में पुनः अपनी रियासत पर अधिकार कर लिया। 26 अप्रैल अठारह सौ अट्ठावन को कुंवर सिंह ने अंग्रेजों से युद्ध किया, लेकिन सफलता नहीं मिली। बरेली में बहादुर खान ने क्रांति में भाग लिया। अब जिस जिसने जिस क्षेत्र में विद्रोह किया ना, उस नेता का नाम याद रखना। जैसे ग्वालियर में तांत्या टोपे आ गए, झांसी में रानी लक्ष्मीबाई आ गई, बिहार में जगदीशपुर के जमींदार आ गए कुंवर सिंह और बरेली में बहादुर खां आ गए। बनारस में भी क्रांति हुई, लेकिन कर्नल नील ने उसे दबा दिया। किसने दबाया और किसने नेतृत्व किया, दोनों चीजें आपको याद रखनी, पेपर में आ जाए तो ये जरूर लिखना है, तभी नंबर मिलेंगे आपको। उत्तर भारत की अपेक्षा दक्षिण भारत में सैनिक क्रांतिकारियों की संख्या कम थी, फिर भी इस महान संघर्ष में दक्षिण भारत के भी अनेक क्रांतिकारी शहीद हुए, सजाएं भुगती और बंदी बनाए गए। अठारह सौ सत्तावन ईस्वी की स्वतंत्रता संग्राम के दक्षिण भारत के प्रमुख नेतृत्व करने वालों में रंग बापूजी गुप्ते सतारा के थे, सतारा महाराष्ट्र में, सोनाजी पंडित, रंगाराव पांगे, मौलवी सैयद अलाउद्दीन जो हैदराबाद तेलंगाना में, अब भीमराव व मुंडगर्गी छोटा सिंह कर्नाटक में, अणाजी फडणवीस कोल्हापुर ये भी कर्नाटक में है, और गुलाम गौस व सुल्तान बख्श मद्रास ये तमिलनाडु में है, अरुणागिरी व कृष्णा चिकलपुट ये भी तमिलनाडु में है, और मुलगाबल स्वामी कोयम्बटूर ये भी तमिलनाडु में है, और मुल्ला सनी विजय कुदार्थ केरल आदि विशेष ये अठारह सौ सत्तावन में दक्षिण भारत के लोगों ने विद्रोह किया था। इस प्रकार अठारह सौ सत्तावन का स्वतंत्रता संघर्ष संपूर्ण राष्ट्र में व्याप्त रहा। इस संघर्ष में सैनिकों के साथ सभी क्षेत्र, भाषा, धर्म व जाति के लोगों और कृषकों व जमींदारों ने भाग लिया। ये होगी आपकी पंजाब का विलय अंग्रेजों ने कर लिया अठारह सौ सत्तावन की क्रांति। अपने कल पढ़ेंगे जनजातीय आंदोलन, जो जनजातीय होती है ना, जिसको एसटी कहते हैं, एसटी जनजातियाँ, जनजाति जंगलों वगैरह में रहती है, उनके साथ अंग्रेजों ने क्या खिलवाड़ किया, क्या अत्याचार किए और उन्होंने आंदोलन किए, उसके बारे में कल पढ़ेंगे। तब तक आप ये जितना मैंने तीसरा पार्ट पढ़ा दिया उसको बढ़िया तरीके से दोबारा आज फिर रिपीट करोगे ताकि सारी संधियाँ, युद्ध वगैरह सब याद रहे।